समाज की यह खास आदत है कि उसे नियमों कानून के प्रति आदर और आस्था हो और नियमों का उल्लंघन करने वालों से घृणा और नफरत। नियमों के वचन बहुमत की राय होते हैं। समाज में रहने वाले मनुष्य की बहुमत की राय से भिन्न राय होना साधारण नहीं। उस समाज के क्रोध और प्रचंड एहसास को हल्का बनाने की वह भी कोशिश करता। पर नियमोल्लंघक खूनी को उसके डरावने और असाधारण मुखभाव, रूखे बिखरे बालों, बड़ी हुई मूंछ, निराशा भरी अनास्था को सूचित करने वाले मलिन एवं विकृत कृशगात्र से युक्त बंदी रूप में देखे तो मनुष्य में अपना व्यक्तित्व सिर उठाता है। एक बार डर और अमर्ष के कारण दांत पीसकर जिसे देखा हो, उसे ही सामने पाकर आँसू बहाएगा। मनुष्य पर अपने खुद का अंतःकरण, विवेचन शक्ति और विकार एकांत में ही शासन करते हैं। दूसरे अवसरों पर समाज के बहुमत के सामने उसका आत्मनियंत्रण नष्ट हो जाता। आत्मस्नेह की अधिकता से ही खून कर बैठता है। खूनी को देखकर वही रोता है इसी आत्मस्नेह के कारण। यह विचार कि मुझे ऐसा हृदय में छोटी तरंगे पैदा करता है। खूनी से उस व्यक्ति को ऐक्य हो जाता है। उसमें वह अपना रूप देखता है, यानी एक ही विकार दोनों में रूढ़बद्ध हो जाता है। दोस्त, मैंने जो कुछ कहा वह अपने अनुभवों के आधार पर है। मैंने पिछली तारीख को सेंट्रल जेल में एक आम घटना देखी। मेरा दोस्त डॉक्टर ने मुझे सुबह चार बजे जगाया। जेल के दो चपरासी बाहर बत्ती लिए खड़े थे। जेल के घंटे के शोकपूर्ण स्वर ने उस चुप्पी में कुछ लहरें पैदा की। धीरे धीरे वह बंद हो गया। फिर शांति। उस उत्साहपूर्ण वेला में मुझे लगा कि मेरे हृदय के नीचे कोई चीज कुलबुला रही है। जाड़े की सुबह की ठंड से मेरी चिबुक और दांत आपस में टकराए। मैंने अंगड़ाई लेकर एक अनभाई ली। आधा मन वहां जाने से मुझे रोक रहा था। फिर भी डॉक्टर के साथ में बाहर आया, डर और जिज्ञासायुक्त बाल सहज हृदय के साथ। मेरा हृदय धड़क उठा। जेल की ऊंची और मजबूत दीवारों से सुरक्षित एक कमरे के बाहर हम जाकर खड़े हो गए। उस कमरे का दरवाजा खुला हुआ था। सफेदी से पुती दुधिया गई दीवार, एक खिड़की तक नहीं वहां। कमरे के बीच बिछी दरी में एक बत्ती के सामने एक नरकंकाल खड़ा था। उसकी रोम भरी छाती पर सुगंधित लेप किया हुआ था। उसने जेल की लुंगी पहन रखी थी, जो नीचे घुटनों तक लंबी थी। मैं ठंड से सिहर उठा। उसकी दाईं बाईं ओर दो सिपाही तैनात थे। विशिष्ट भोजों, खीर आदि से युक्त अंतिम भोजन लेने के बाद उस बेचारे का पेट घनी सांसों के ऊपर नीचे होने से फूला हुआ था। वे आंखें, मैंने उनमें आंसू नहीं देखे। वे मामूली ढंग से फड़क रही थीं। समय सवा छह बजे। मुझे लगा कि वह आदमी कांप उठा है। शायद सिर्फ मुझे लगा होगा। एक महीना पहले उसे तारीख बताई गई थी। उस दिन से प्रतिपल वह कितनी बार मर रहा है, कितनी बार जन्मा होगा वह।
झगड़ालू पत्नी से कितनी बार शादी की। बाएँ गाल पर कोई थप्पड़ लगाए तो दायां गाल कर दो वाले तथ्य को आदर्श मानकर जिया। हाय, एक पत्नी को मार डालने के लिए कितनी पत्नियों से प्यार किया। मानव गुड़िया मात्र बनकर जिया। इतना काफी नहीं किया, उसने प्यार करना तो सीखा। उसने क्षमा और विनम्रता सीखी। वह तो पवित्र हो गया। उसमें जो मिलावट थी, वह धुआँ बनकर उड़ गई। खैर, उस अंतिम रात को पत्नी के धड़ से अलग हुए सिर को फिर से चिपकाकर उसने उसके कानों में मृतसंजीवनी मंत्र का जाप किया था। समय सवा छह बजे। किसी के पैर की आहट उसे लगा होगा कि उसकी पत्नी यह कहकर कि मैं मरी नहीं, अंदर आ गई और उसे बचा लिया है। समय साढ़े छह बजे। उस माया भ्रम से जागकर उसने अपना स्थान और गति जान ली होगी। क्या आप निश्चयपूर्वक कह सकते हैं कि उसने जेल की खपरैल हटाकर बाहर आने के लिए उस चिकनी दीवार पर चढ़ने की कोशिश नहीं की थी? मातृविहीन बच्चा अपने बच्चे को कब उसने अंतिम बार प्यार दुलार दिया था, वह याद करने। समय पौने सात बजे। अब सिर्फ ग्यारह घंटे बाकी, यानी 660 मिनट। छी, क्या उसने 60 टाइम्स 11 इक्वल 660 का गणित सीखा था? अपने छोटे से जीवन के मील पत्थर, हर पंद्रह मिनट के बाद का घंटानाद। हाय, कल की रात उसने कैसे काटी होगी? सांस रोककर, दम घुटकर मरने की कोशिश की होगी क्या पता। आत्महत्या में उतनी पीड़ा नहीं जितनी दूसरे के द्वारा मारे जाने में होती है। उससे बड़ी सजा ही क्या है? उसने हमारी तरफ अपना मुख मोड़ा। उसने एक बार मुझे ध्यान से देखा भी। निंदा से मानो पूछ रहा था, तू इधर क्यों आया? क्या तू मुझे बचा सकता है? तुच्छ कीट। उन नेत्रों में एक सवाल प्रतिफलित हुआ, जिनमें अवर्णनीय सीकरधुति मिली थी। मैंने उसे खून करते देखा था। मरघट में खड़ा होकर बैताल नृत्य कर रहा था वह। मैंने उसके लाल नेत्र और डरावनी दृष्टि की याद की। क्या उस समय वह होश में था जब उसने अपनी पत्नी का सिर काटा था? कांपते सिर को अपने हाथ में पकड़ चाकू से उसे काटकर टुकड़ा टुकड़ा कर दिया था। खून की नदी में उसने डुबकियां ली थी। डॉट डॉट उसे इन सब की याद नहीं होगी। शायद वह गवाही दे कि ऐसा कुछ भी उसने नहीं किया था। उसके जीवन चरित में हत्या के पहले की घटना के तुरंत बाद कोई मामूली सी घटना हुई होगी। दोस्त, उसकी अभय याचना में अपना निरपराध होने का बोध था। खुद के न्यायवाद या अन्य किसी आधार के अभाव में माफी या मुक्ति की प्रार्थना नहीं होगी। अपने कर्मों का ढांचा जो नहीं जानता, उसने क्या परिस्थितियों को देखा होगा? पास खड़े मुझे उसने नहीं देखा होगा। हम अपरिचित भी हैं, फिर वह मुझे ही क्यों घूर रहा है? जेल अधीक्षक कमरे में आए। उसने उनसे एक कप ब्रांडी मांगी। अंतिम इच्छा। उस गरीब आदमी को अब तक महँगी ब्रांडी चखने का अवसर न मिला होगा।
सिर्फ वही एक चाह रह गई थी, एक गिलास ब्रांडी। उसका सबसे प्रिय पेय शराब रहा होगा। हूँ, रामन वो दो रुपये दे जो उसे देना है, तभी ब्रांडी पीऊंगा, ऐसी उसने खुद को सांत्वना दी होगी। थोड़ी देर बाद उसे एक गिलास ब्रांडी दी गई। वह उसे पूरी पी गया। आत्मरक्षा की आसक्ति मनुष्य की सभी प्रवृत्तियों का मौलिक हेतु है, नैसर्गिक वासना है। उसके पेट में तब भी खाना पचता नहीं क्या? क्यों? पौष्टिक तत्व शरीर में मिलकर। आप किस लिए? शरीर में खून का प्रवाह सब है। अधीक्षक ने जेब से कोई कागज लेकर पढ़ना शुरू किया। वह जज का फैसला है। अंत में sign this day, Kumbham, so and so, जज, पढ़कर पूरा किया। उसी क्षण दोनों तरफ खड़े सिपाहियों ने प्रणाम करते उन हाथों को पीछे करके बांध दिया। सब कुछ बिजली के वेग में। वे हाथ जो ईश्वर को प्रणाम करते थे। डॉट डॉट उसने ईश्वर को पास से देखा, उनकी करुणा पर विश्वास रखा। दोस्त, मुझे आश्चर्य हुआ, ये जिंदगी किसी मनुष्य की दी हुई नहीं। डॉट डॉट उसका अंत करने का किसे हक है? खूनी की कितनी अपनी इच्छाएं होंगी। इतने मूल्यवान और वजनदार जीवन को एक छोटा सा कागज का सादा टुकड़ा, जो कि मन पवन में उड़ जाता है, एक पैसे का मूल्य रखता है, नष्ट कर देता है। डॉट डॉट उस कागज की शक्ति, मैं फैसला देता हूँ, वह उस चीज को नष्ट कर देता है जो उसकी नहीं। वह जज उस बेचारे को न जानता है, न उसने सुना है। मैं फैसला देता हूँ। उस फैसले में मैंने एक ऐसे आदमी को देखा जो ये जानने पर कि उसकी पत्नी के भी गुप्त प्रेमी है, उसका सिर काटने की इच्छा और क्रोध को जीत चुका हो। वैसे छह आने का कर देने वाले उस बेचारे के जीवन को एक पराया और सरकारी अफसर जज। जरा सोचो दोस्त। उसने गला फाड़कर दो तीन बार कफ निगला। गर्भस्थ होकर भूमि पर जन्मा और मृत्यु तक अस्थिर रहा वाली कविता की पंक्ति भराए स्वर में गाने लगा। मैं अपने आंसुओं को रोक नहीं पाया। तभी उस पंक्ति का अर्थ और महत्व मेरी समझ में आया था। संध्या को दिए के सामने बैठे दादा परदादा इस पंक्ति को गाया करते थे। कवि इसके द्वारा तथ्य को मधुर पदों में व्यक्त करते हैं। जन्मा है तो मरना भी है, जन्म के साथ मृत्यु भी है, सिर्फ इतना ही मैंने समझा था। कवि की पंक्तियों को मैं भी जरूरत पड़ने पर तोते के समान रटा करता, पर अब उस पंक्ति का अर्थ मैं करने लगा। उससे संबद्ध प्रश्नों को मैंने स्वयं से पूछा। दार्शनिक कवि दादा किसी ने इस तथ्य का जीवन में स्वयं अनुभव नहीं किया। कोई मरता तो उन पंक्तियों को गाते, बस। कोई गिर जाता तो हम कहते कि नीचे कीचड़ थी इसलिए गिर पड़ा। इसी प्रकार आज उसे वह सारा तथ्य महसूस हो गया होगा, तभी तो उसे सुनने से मैं भी उसकी गहराई तक जा सका।
नारायणाय नमः, नारायणाय नमः। उसकी थरथराती ऊँची आवाज़ ने वहाँ की परम निश्चलता को चीर डाला। बीच बीच में उसे कफ आता रहा। जब उसे कमरे के बाहर लाया गया तब भी उसने मुझे देखा। मुझे लगा कि वह मुझसे कह रहा है, मैं जाऊँ। नारायणाय नमः, नारायणाय नमः। तभी घंटा बजा। उसने नाम जपना खत्म किया। मैंने लंबी सांस ली। एक चिड़िया बाहर रो उठी। उसने पीछे मुड़कर देखा। रक्षा मार्ग। मेरी लंबी सांस और चिड़िया की रुलाई ने उसे विभव समृद्ध दुनिया की ओर आकृष्ट किया होगा। उसका पैर फांसी के तख्त वाले कमरे की सीढ़ियों से टकराया। उसने झुककर देखा। नदी में डूबने वाला, जैसे वर्षा से बचने के लिए छाता उठाता हो। उसने पैर क्यों देखा? हाँ, वहाँ भी आत्मरक्षा की भावना ने काम किया होगा। वह कमरा सबसे तंग अंधेरी कोठरी थी। बीच में करीब चार फीट लंबा चौड़ा और एक फुट ऊँचा चबूतरा। आठ फीट ऊँचे शहतीर से एक रेशमी रस्सी लटकी हुई थी। चबूतरे पर चार काले कलूटे मोटे आदमी खड़े थे। धुंधराले बाल, आग सी आँखें और भयानक चेहरा। नारायण, सचमुच ऐसे ही यमदूत होते होंगे। वह उस तख्त के नीचे खड़ा हो गया। एक बार और उसने गले को ठीक किया। उस कोठरी के धुंधले प्रकाश में मैं उसका चेहरा देख नहीं सका। किसी ने सांस तक नहीं ली। तभी विश्वयंत्र स्तंभित हो गया था। एकदम खामोशी। उन चारों में से एक ने आकर उसका हाथ पकड़ा और तख्त पर चढ़ाकर ठीक जगह खड़ा कर दिया। दूसरे ने मुख को ढकने वाला कपड़ा पहनाया। तीसरे ने रस्सी का फंदा उसके गले पर डाला। क्षण एक, दो, कहीं से एक छिपकली बोली। चौथे आदमी ने एक कदम आगे रखा। उसके पैरों की उंगली झटकी। सब ओर से निश्चल मौन। क्षण तीन, मेरा दिल धड़का, मेरा बच्चा, उसका विलाप, टिक का शब्द। मेरी आँखें स्वतः बंद हो गईं। एक क्षण और, वह दिखाई नहीं पड़ा। यंत्र कांप रहा था। आत्मरक्षा की आसक्ति के कारण ही जन्म के समय बच्चा रोता है। उसी प्रवृत्ति से वह यंत्र भी चालित होता है। मेरा बच्चा गर्भस्थ होकर जन्मने और मरने वाला तत्व उसने भुलाया होगा।